हाय दोस्तों, साइज हियर और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लेटेस्ट Magisk 24.1 से किसी भी Android Phone को कैसे रूट करते हैं। अब ये सिर्फ रूट करने से काम नहीं चलेगा, यहाँ पर हमें बहुत कुछ चीज़ें और भी करनी है। जैसे कि ये जो वीडियो है पूरा डिटेल गाइड होने वाला है। यहाँ पर जो है मैं आपको सबसे पहले रूट करना कैसे वो बताऊंगा। देन नेक्स्ट स्टेप टू में मैं आपको Safetynet कैसे फिक्स करते हैं या फिर बोलूँ डिवाइस को सर्टिफाइड कैसे करना है वो बताऊंगा। देन स्टेप थ्री यहाँ पर जो है बैंकिंग ऐप्स को यूज़ में कैसे लेना है प्रॉपरली वो भी बताऊंगा। मतलब पूरा वीडियो डिटेल में होने वाला है, एंड तक के देखना, पूरा वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा। लेकिन उससे पहले चैनल पर अगर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पर आपको डेली अपडेट्स मिलेंगी। कोई प्रॉब्लम वगैरह डिस्कस करनी हो तो इंस्टा पे एक मैसेज कर दो, बंदा हाजिर हो जाएगा आपके हेल्प में। तो चलिए लेट्स बिगिन। तो सबसे पहले यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट बात ये बताना चाहता हूँ, ये जो मेथड है ये कस्टम रिकवरी यूजर्स के लिए होने वाला है। जिनका फ़ोन के लिए कस्टम रिकवरी अवेलेबल नहीं है तो उनके लिए सेकंड मेथड आएगा, इसके बाद वो वीडियो अपलोड करूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, Google Pay जाना है और यहाँ पर आपको Magisk के साइट पे चले जाना है। देन यहाँ पर जो है आपको Magisk APK डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो लेटेस्ट वाला है 24.1, इसको मैंने डाउनलोड करके रखा है ऑलरेडी। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो ये मैंने डाउनलोड करके रखा है, तो इसको सिंपली इंस्टॉल कर लेना है। ओके, इंस्टॉल होने के बाद इसके बाद इसको ओपन कर लेना है हमें। तो मैंने ओपन कर दिया और यहाँ पर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे इंस्टॉल्ड एन ए, मतलब यहाँ पर मेरा फ़ोन रूट नहीं है, नील है, ठीक है। तो यहाँ पे इंस्टॉल नहीं है। तो देन उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर आपको फिर से वहीं पे आना है जहाँ पे हमने डाउनलोड किया था और इसको रीनेम कर देना है। जो APK हमने डाउनलोड किया था Magisk का, तो उसको लास्ट में APK हटा के डॉट जिप लगा देना है, ठीक है। फिर उसके बाद ओके करोगे तो ये Magisk जो है 24.1 जो है ये जिप फाइल बन जाएगी। देन उसके बाद हमें अपने फ़ोन को ले जाना है कस्टम रिकवरी में, ठीक है। अब कस्टम रिकवरी कैसे इंस्टॉल करते हैं इससे रिगार्डिंग वीडियो आई बटन पे मिलेगा, जाके आप देख सकते हो, ठीक है। ओके, हम कस्टम रिकवरी में आ चुके हैं और सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, बैकअप लेंगे पुराने बूट का। याद रखिए पहले पुराने बूट का बैकअप लीजिए, ठीक है। तो ये मैं बूट को टिक कर देता हूँ और उसके बाद इसको पहले बैकअप लेना है। ओके, बैकअप इसलिए ले रहे हैं क्योंकि इनकेस कोई दिक्कत होती है तो इसी बैकअप को रिस्टोर करके हम अपने फ़ोन को ठीक कर पाएंगे, ठीक है। तो बैकअप लेना मत भूलना। ओके, बैकअप ले लिया हूँ। तो ये बैकअप तब यूज़ करेंगे जब हमारा फ़ोन अगर Magisk को फ्लैश करने के बाद बूट नहीं होता या कुछ दिक्कत होती है, तो इसको रिस्टोर मारेंगे तो हमारा फ़ोन फिर से टकाटक वर्किंग में आ जाएगा। याद रखिए बैकअप लेना है, ठीक है। देन ओके, ये काम जैसे ही कंप्लीट होता है उसके बाद इंस्टॉल पे आना है। यहाँ पर आपको जो जिप बनाई थी उसको सिलेक्ट करके स्वाइप कर देना है, तो ये फ्लैश हो जाएगा, ठीक है। तो जिप वही जिसको हमने APK को हमने डॉट जिप बनाया था Magisk twenty four one, twenty four point one को, ठीक है। तो उसी को यहाँ पे फ्लैश कर दिया मैंने। तो यहाँ पे ये इंस्टॉल हो रहा है, तो थोड़ा वेट करते हैं, हम देखते हैं।
ओके, यहाँ पर ये जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद रीबूट सिस्टम का ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक कर देंगे तो फ़ोन थोड़ी देर में चालू हो जाएगा। ठीक है, चालू हो चुका है, मैं अनलॉक कर लेता हूँ इसको। ओके, यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको चले जाना है मैजिस्क में। तो यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जब भी इंस्टॉल पे एन ए लिखा था, लेकिन अभी देख रहे हो 24.1 लिखा है, मतलब हमारा फ़ोन रूट हो चुका है। ठीक है, तो हमारा स्टेप वन कंप्लीट हो चुका है, यहाँ पर हमारा फ़ोन रूट हो चुका है। देन अब स्टेप टू करते हैं। तो अब क्या करना है, यहाँ पर हमें प्ले स्टोर से याट अनादर जो है Safetynet चेकर या एप्लीकेशन मिलेगा, इसको हमें डाउनलोड कर लेना है। ठीक है, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से डाउनलोड कर लेना आप। ठीक है, तो यहाँ पे देख पा रहे हो yet another safety net assistation checker, इसको इंस्टॉल करके ओपन करना है। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप रन सेफ्टी नेट असिस्टेशन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ये देखिए कुछ फेल शो हो रहा है, दोनों चीज़ें फेल्ड है, बेसिक इंटीग्रिटी और सी टी एस प्रोफाइल। तो ये दोनों चीज़ें पास होनी चाहिए। ठीक है, तो इसको पास करना पड़ता है। तो कैसे करना है, आगे बढ़ते हैं हम अभी। और यहाँ पे अभी हमें मैजिस्क को ओपन करना है। ठीक है, और यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक करना है। देन उसके बाद इसको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे जाइजिस्क बीटा इसको इनेबल करना है। Then enforce deny list इसको इनेबल करना है। Then config deny list open करना है और यहाँ पे थ्री डॉट्स दिख रहे हैं आपको राइट साइड में ऊपर, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे शो सिस्टम ऐप्स उस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे सर्च करना है जी एम एस और ये जो प्ले स्टोर सर्विसेज है ना, इसको पूरे टॉगल्स इसके इनेबल कर देना है। कर दिए हमने इनेबल। ओके, उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर जो भी हम बैंकिंग ऐप्स यूज़ करेंगे तो उनके भी टॉगल इनेबल कर लेना है। तो यहाँ पे मैं Google Pay को भी इनेबल कर लेता हूँ, सारे टॉगल्स इनेबल करनी है, याद रखिए। ठीक है, देन उसके बाद यहाँ पर इतना काम कंप्लीट हो चुका है और एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से पूरे टॉगल इनेबल होके टिक होने चाहिए। ठीक है, देन उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है आपका जाइजिस्क इनेबल नो है तो इसको यस करना पड़ेगा। तो इसके लिए एक बार फ़ोन को रीबूट करना है। ठीक है, तो हमने सभी रीबूट कंप्लीट हो चुका है। फ़ोन रीबूट होने के बाद फिर से मैजिस्क को ओपन करेंगे तो यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो जाइजिस्क यस लिखा है, जब भी नो था। ठीक है, रीबूट करने के बाद यस हुआ क्योंकि हमने टॉगल इनेबल किया देन रीबूट किया फ़ोन को। ठीक है, ओके, अब नेक्स्ट क्या करना है ध्यान से देखिए। उसके बाद यहाँ पे Safetynet चेकर जो हमने डाउनलोड किया था उसको ओपन करना है, यहाँ पे रन करना है सेफ्टी नेट टेस्ट को। तो यहाँ पे देख पा रहे हो basic integrity pass, C T S profile pass, दोनों पास है। अगर आप स्टॉक रोम यूजर हो तो वहाँ पे आपका C T S profile fail show होगा। ठीक है, तो आपको पास करना पड़ेगा। ठीक है, मेरा कस्टम रोम है इसलिए यहाँ पे पास हो गया, लेकिन स्टॉक रोम होगा तो वो पास नहीं फेल होगा, फेल रहेगा, तो उसको पास करना पड़ेगा। पास कैसे करोगे बताता हूँ आपको। अभी फिर से आ जाना है बैक, यहाँ पे Google Pay चलना है और यहाँ पर एक मॉड्यूल को आपको डाउनलोड करना है, यूनिवर्सल सेफ्टी नेट फिक्स करके सर्च करना है आपको। ठीक है, मैंने सर्च किया, देन ये पहला वेबसाइट पे चले जाना है गिटहब के, यहाँ पे क्लिक किया, देन यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ।
ओके, ओपन हुआ, ये देखिए यूनिवर्सल Safetynet फिक्स, इसको नीचे स्क्रॉल करते चलना है हमें और यहाँ पे देख पा रहे हो ध्यान से लेटेस्ट लिखा है जाइजिस करके, इस पर क्लिक कर देना है। 2.2.1 ये अभी लेटेस्ट है, मैं वीडियो बना रहा हूँ तब, ठीक है। आपके केस में और कोई नया भी आ सकता है तो उसको डाउनलोड करना है, जो नया होगा वो, ठीक है। असिस्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा और इस पर क्लिक करोगे तो ये डाउनलोड हो जाएगा आपका। तो ये देखिए डाउनलोड हो चुका है जिप, जैसे कि देख पा रहे हो आप, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ क्या करनी है, बैक आ जाना है, मैजिस्क को ओपन करना है, ठीक है। तो उससे पहले मैं दिखा देता हूँ, ये देखिए Safetynet फिक्स 2.2.1, ठीक है। तो अब क्या करेंगे, मैजिस्क को ओपन करेंगे, देन यहाँ पे मॉड्यूल सेक्शन पे जाएंगे, देन यहाँ पे इंस्टॉल फ्रॉम स्टोरेज है ना, इस पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद नेक्स्ट चीज़ हमें क्या करनी है, जो मॉड्यूल हमने डाउनलोड किया था, कहा था वो डाउनलोड फोल्डर में था, तो वहाँ पे चले जाना है। तो ये डाउनलोड फोल्डर पे आ गया। तो ये देखिए Safetynet फिक्स वाला मॉड्यूल, इस पर क्लिक किया तो यहाँ पे फ्लैशिंग जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। देन यहाँ पे डन लिखा आएगा, ध्यान से देखिए डन लिखाना चाहिए। देन रीबूट सिस्टम पे क्लिक करना है, फ़ोन रीबूट होगा अब। ओके, फ़ोन रीबूट हो चुका है, मैं इसको अनलॉक कर लिया। अब उसके बाद फिर से मैजिस्क एप्लीकेशन ओपन करते हैं। तो यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जाइजिस्क वगैरह इनेबल है और यहाँ पे मॉड्यूल भी फ्लैश हो चुका है, जैसे कि आप देख पा रहे हो यूनिवर्सल Safetynet फिक्स का, ठीक है। अब चेक करोगे अगर अपना सेफ्टी नेट, तो वहाँ पे जब आपका स्टॉक रोम होगा तो वहाँ पे C T S profile fail रहेगा, तो यहाँ पर अभी पास हो जाएगा, जैसे कि देख पा रहे हो। तो दोनों चीज़ें पास लिखी आनी चाहिए, ठीक है। चलो ठीक है, यहाँ पे सेफ्टी नेट वाला काम जो है वो खत्म हो चुका है, सेफ्टी नेट पास हो चुका है, स्टॉक रोम होगा या फिर कस्टम रोम होगा, दोनों भी हमने फिक्स कर लिए। देन नेक्स्ट चीज़ सेटिंग्स में आ चुके हैं हम मैजिस्क के। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, ध्यान से देखना आप, यहाँ पर अगर आप ध्यान से देखोगे कॉन्फिग डिनाई लिस्ट ओपन करना है, तो यहाँ पे आपको चेक कर लेना है सारे टॉगल्स इनेबल है कि नहीं। तो यहाँ पर मैं प्ले स्टोर का जो है गूगल प्ले सर्विसेज का एक बार टॉगल चेक कर लेता हूँ, तो ये अनटिक हो चुके हैं, तो अगेन इसको एक बार अनटिक कर लेता हूँ। ओके, अभी Google Pay और गूगल प्ले सर्विसेज दोनों टिक हो चुके हैं, ठीक है। अभी दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख पा रहे हो दोनों टिक हो चुके हैं। तो ये चेक कर लेना एक बार, दोनों टिक रहने चाहिए। जो भी आप बैंकिंग एप्लीकेशन यूज़ करोगे उसके सारे टॉगल्स इनेबल कर देना। फ़ोन के भी, Phonepe के भी मैंने इनेबल कर दिए। ओके, डिनाई लिस्ट में तीनों एप्लीकेशन सॉरी आ चुके हैं, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो। अब नेक्स्ट चीज़ हमें क्या करना है, हाइड द Magisk ऐप पे क्लिक करना है। यहाँ पर कोई भी नाम लिख लेना है आपको, ठीक है, जो लिखना है वो लिख सकते हो। मैं अपना नाम लिखा, फिर ओके कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे ये जो मैजिस्क ऐप है ये हाइड हो जाएगा दूसरे नाम से, ठीक है। तो अब वेट करते हैं इसका, तो ये हो रहा है ओके। उसके बाद इस तरह आपको खुलेगा, यहाँ पे ओके कर देना है, देन ऐड ओके, ठीक है, हो चुका। अब आप इसको डायरेक्टली क्लियर कर सकते हैं, ठीक है, या फिर इसको क्लोज होने तक के वेट कर सकते हैं। तो ये हो नहीं रहा है, मैं वेट कर रहा हूँ। तो एक काम करते हैं, इसको हम क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो अब ध्यान से देखोगे तो यहाँ पर आपको मैजिस्क ऐप जो था ना वो हट चुका रहेगा। यहाँ पर आपने जो रीनेम किया था वो एप्लीकेशन शो होगा, ठीक है, जैसे कि मेरा नाम शो हो रहा है। तो जैसे कि आप यहाँ पर ध्यान से देख पा रहे हो मैजिस्क का शॉर्टकट बन चुका है। तो अभी जब भी, भी आपको काम पड़ेगा मैजिस्क का तो उस शॉर्टकट के थ्रू ही आपको ओपन करना है, ठीक है। ओके, यहाँ पर सब कुछ काम हो चुका है। अब हम बैंकिंग एप्लीकेशन को ओपन करके देखते हैं, ठीक है। अब ध्यान से देख पा रहे हो मैंने Google Pay जो है ओपन कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर कोई रूट डिवाइस करके नहीं बोल रहा है, सब कुछ ठीक चल रहा है।
और यहाँ पर मैं आपको जो है बैलेंस भी एक बार चेक करवा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर बैलेंस वगैरह चेक करते हैं तब तो बिल्कुल प्रॉपरली आपका फ़ोन डिटेक्ट कर लेगा रूट है करके, अगर डिटेक्ट करना था ही तो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अब डिटेक्ट नहीं होगा क्योंकि हमने फिक्स कर लिया है, ठीक है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे मैं आपको अपना बैलेंस चेक करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पर परफेक्टली जो है Google Pay यहाँ पे वर्क करेगा, कोई दिक्कत नहीं देगा, ठीक है। अब दिक्कत एक आ सकती है आपको, कौन सी दिक्कत आ सकती है बताता हूँ। यहाँ पर आपका प्ले स्टोर जो है ना उसको ओपन करके आपको डिवाइस सर्टिफिकेशन चेक करना है, ठीक है। अगर यहाँ पे डिवाइस इज़ नॉट सर्टिफाइड बोलेगा तब भी आपको दिक्कत हो सकती है, ठीक है। अब आप बोलोगे भाई आपने तो जो सेफ्टी नेट है वो पास कर दिया है, फिर यहाँ पे डिवाइस क्यों नॉट सर्टिफाइड बोलेगा? क्योंकि इसमें जो है डेटा जो है वो रह जाता है, तो उसका क्लियर करना पड़ता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो मेरा जो है यहाँ पर सेफ्टी नेट पास है, ठीक है। तो सेफ्टी नेट पास करना पहले इंपॉर्टेंट है, देन उसके बाद आपको प्ले स्टोर का डेटा एक बार क्लियर कर लेना है, ठीक है। क्योंकि Google Pay का मैंने देखा है सेफ्टी नेट पास होने के बाद भी नहीं वर्क कर रहा है कभी कभी। क्यों? क्योंकि वो प्ले स्टोर का डेटा चेक कर रहा है, वहाँ पर डिवाइस सर्टिफाइड है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे डिवाइस, जैसे ही आप यहाँ पे प्ले स्टोर का डेटा क्लियर करोगे तो उसके बाद उसको ओपन करके एक बार क्लोज कर देना, देन एक मिनट रुकना, उसके बाद आप अपना प्ले स्टोर का जो ओपन करके देखोगे तो डिवाइस सर्टिफाइड शो होगा, ठीक है। लेकिन सेफ्टी नेट पहले फिक्स करना, देन प्ले स्टोर का जो है डेटा क्लियर कर लेना, ठीक है। तो मैं एक मिनट रुक चुका हूँ, यहाँ पर अब ओपन करके दिखाता हूँ, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो डिवाइस इज सर्टिफाइड, ठीक है। तो ये रह जाता है डेटा कभी कभी अनसर्टिफाइड रह जाता है, तो उसको सर्टिफाइड कर लेना पहले, ठीक है। ओके, तो ये करोगे उसके बाद आप सभी बैंकिंग एप्लीकेशन प्रॉपरली यूज़ कर पाओगे। Phonepe और Google Pay परफेक्टली वर्क करेंगे, लेकिन अदर बैंकिंग एप्लीकेशंस या फिर बोलूँ दूसरे एप्लीकेशंस रूट को डिटेक्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो आने वाला है जिसमें आपको एडवांस मेथड बताऊंगा रूट को हाइड करने का, ठीक है। जल्दी वीडियो आएगा, चैनल पे बने रहिए। तो आज के लिए इतना ही, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना। तो बस आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो मिलते हैं। लव यू दोस्तों, गुड बाय, टेक केयर।